जगडा तो कोई नहीं है बिल्कुल एक तो और प्लीज रीड माई लिप्स राश्चवादी कॉंग्रेस में कुछली ही फूट नहीं राश्चवादी कॉंग्रेस में कोही भी आप जैसे का लडाई जगडा फूट भी नहीं है तो जो पेपर में ही मैंने पढ़ा था कि 95% जो नमस्कार मैं दौला शर्मा और आप देखना सुरू कर चुके हैं SPN 9 News मारास की राजनिती लगातार जह पर बवाल मचा रहता है ना जाने कौन से दिन क्या हो जाए मारास की राजनिती में किसी को पता नहीं और आपको याद होगा कि जुलाई महा में किस तरीके से NCP के दो फाड हो गए थे सद्पवार जो की NCP के मुख्या है और जो की राजनिती के चाड़क किया भी माने जाते हैं यानि उनकी पार्टी और उनको नुक्सान पहुंचाना इतना आसान नहीं है जितना आसान बीजेपी ने कई पार्टियों के साथ कर दिया था आपको याद होगा कि यहां पर मारास्ट में ही सिर्फ सेना के दो फाड़ यहां पर हो गए थे यहां पर आपको बता दें कि सिर्फ सेना के दो गुट बन चुके हैं जहां पर एक तरफ उद्व ठाक रहे हैं तो दूसरी तरफ यहां पर एक नात सिंदे हैं और उसके बाद से ही लगातार मारा हो रही है नाम और चिन को लेकर जिसको लेकर सुप्रिया सूले ने एक बड़ा खुलासा किया है और सुप्रिया सूले या कहती हुई नज़र आ रही है कि एंसीपी के अंदर कोई फाड नहीं है कोई लडाई नहीं है यहां पर कुछ लेकर कोई लडाई देखी जा रही हो लेकिन आपको याद होगा जब इस पाड हुए थे तो यहां पर सरत पवार में खुली धंकी अजीद पवार को दी थी कि वह कोट और लेक्शन कमी संदक जाएंगे और अपनी पार्टी वह वापिस लेंगे क्योंकि यहां पर राष्ट्य अदर्च के पद से भी सरत पवार को अजीद पवार में हटा दिया था जिसके बाद हंगामा और ज्यादा तेज हो गया लेकिन जैसे जैसे समय बीटता रहा यहां पर जीद पवार दुवारा करीब आते रहे दो कई बार लगातार वह मिले कभी चाची से मिलने के बहान है तो कभी पार्टी की कोई मिटिंग को लेकर यहां दोनों चाचा भतीजे मिलते हुए नजर आए और अब सुप्रिया सूले ने इस मामले के ऊपर क्या कहा जगड़ा त कॉंग्रेस में को ही भी आप जैसे का लड़ाई जगड़ा फुच भी नहीं है इस पार्टी की स्तापना अधर्णिया पवार साब ने 25 साल पहले की थी कश्मीर टू कमन्या कुमारी बच्चा बच्चा जानता है कि राष्टवारी कॉंग्रेस एंसीवी मतलब शरत पवार ह हमारे देश के अद्रिक्षा शक्रात पवार है और महाराष्चा के अद्रिक्षट श्री गल्च जयन पांठिल जी और जयन पांठिल जी ने आभी यौनी टाई को महिलाउं के लिए उप काम कर रही है और हम सब उनके साथ अभी तीन दिन का दौरा इस एरिया में कर रहें तुम एडेटरियल सम्हाली विया संदर्व्ट कमक्रीन कि सवार में!! मार्ग काड़ू कि पूर्णापने तेंस जे काई वाशिंग मशीन है तुन बाहर आला कि नो आई इस एकडम डिफ्रॉस्ट काई प्रॉब्लम नाई जमन आमाला सवय दालिये ची वोहित कोवर के आपके आपका जागर चैनल लेया वर्तमान पत्र पड़े उसका उसी में किसी ने आटिया किया जो पेपर में हैं मैंने पड़ा था कि 95% जो केसिज है वो ओपोजिशन पर ऐसा अड़ी आई का डेटा कहता है तो जो खिलाफ बोलता है उसको आई आज किया जाता इस देश में नहीं बात में हमको आधत होगे इस बात अज़ा है इसलिए उनकों पर निकारवाह हुए है यह वो बीजेपी में जाना चीह सप्रेशर ला रहे हो सकता है देखिए आपके भी मन में ऐसा ही आया है ना हो सकता है आज कल जमान ऐसे हो गया है किती लाख वगरे मालायची फार्शी काई माहिती नाई परण प्रशासा ने ट्रिपल एंजिन सरकार है त्रिपल एंजिन सरकार नी उत्तर दिला पाईजेए अचा माला एची काई माहिती नाई है माला मागाई बेरोजगारी आणी दुश्कालावर प्रश्ण वीचा रामादा सगला आपयाज जाले लाए त्याजेए त्यांचा और मिटा बैटा कितना होते हैं कोनी काई माला ढंसा सरकार कड़े लाए त्या्यक्त कने ओ सब्सक्राइब पर्वाचे द्यूशी कांध्याची योड़ी मोठी दिलीला मीटिंग जाली पोड गेला इतुन किकरी उक्राइब पर्वाचे पस्रेंग दिलीला मीटिंग सब्सक्राइबू पर देशात कांदा जाव द्या दोन पईशे मिल तील पन याज केंदर सरकार निर्णाय वर उलाट 40 टके टाक्स लावला टमाटाला जेवा दोन पईशे मिल तो ते तेवा नेपाल वरुन याज केंदर सरकार करता ते अजीबात वेल नाई करनका ते आईस पक्षपोड घरपोड याज इतके व्यस्ता स्ताथ कि तना प्रशासना साथी वेल नस तो करता है याँ पर पूरी तरीके से सुप्रिया सूले ने इनकार किया है कि पाल्टी में किसी भी तरह की कले है या किसी भी तरह की तूट है और अपने वक्तवे में वह मुदी सरकार के ओपर भी हमला मारती हुई नजर आई और भी आसी ख़बरे जानने के लिए देखते रहिए SPN 9 News धन्यवाद